प्रसने संख्या एक से तीन दिये गए विकल्पों में से सम्मंदित सब्द अच्छर संख्या आकरती को चुनिए तो इस टाइप के जो भी कोस्टेन होते हैं गाइस एक से तीन कोस्टेन हैं यह आपके थबसे पहले आपको एक चीज पॉइंट बताता हूं देखे जैसे कि प से तो मुर्तिकार का सम्मंद किससे होगा देखे गास जिस प्रकार डाक्टर का जो ओजार होता है तो तो यह हो जाएगा छेनी, Option C, छेनी, तो इसी की सहता से वो बुर्तिया बनाता है, अगला है पढ़ना का संबन्द ग्यान से मतलब जिस प्रकार पढ़ने से ग्यान बढ़ता है उसी प्रकार कार करने से क्या बढ़ता है अनुभव बढ़ता है एक्सपीरियंस बढ़ता है तो गाइस ये होजाएक option C is right answer अगला आपका देख लेते हैं गाइस देखिए गाइस आपको सबसे पहले आपको बनाना है राइट से यह वाला उसकी प्रका उसी प्रकार रॉंग से हमें कौन सा बनाना है चार आपसन दिये गए तो सबसे पहले राइट वाला देख लेंगे राइट वाला कैसे बनेगा तो 18, I का क्या होता है 9, T का होता है 20 और E का आपका क्या होता है 5 इसी परकार J का क्या होता है 10 E का कितना होता है 5 और V का होता है 22 और G का कितना होता है 7 R का होता है 18 स्टार्टिंग के दो पता कर लें हो बागी कि आपके पता चल जाएंगे देखिये 23 से 10 बनने में कितना घटा मायनस का 13,然 इसी परकर 18 से 5 बनने में कितना घटा, मतलब आपको अ देखिए guys, Elect Sophia can you one up a यहागता है आपक अथारा 2-你可以 ADAMs 5 ? 18 से 5 बनने में कितना घटा, मायनस kantarian, अब सिनके अपका आई, 10 में अन्दाफ ऊता audi assignments, Is This explain why β तो गाइस देखिए मैंने आपको बताया था क्यूंकि 2 में माइनस 13 माइनस 13 घटा तो आगे भी माइनस 13 ही घटेगा तो 9 तो इससे कम हो जाएगा अगर 13 घटाना है तो बैकवर्ड जाना पड़ेगा तो 9 इससे कम हो गया और बांकी के 26 से कितना कम हो गया चार तो 26 से 4 घटाएंगे तो आपका क्या आएगा 22 जो कि आपका वी मिल गया ओके तो इसमें भी आपका माइनस 13 घटेगा इसी प्रकार टी से हमें जी बनाना है टी का होता है 20 जी का होता है 7 तो कितना घटा माइनस का 13 और इससे हमें आर बनाना एका होता है 5 आर का होता है 10 तो इस 5 तो इससे कम होगा 13 में से 5 गया तो कितना बचा 8 अब 8 किससे कम होगा 26 से तो कम करेंगे तो कितना होगा 8 और 1 मतल इसी परकार हम लोग इसमें यह alphabet हैं इसमें भी –13 –13 गटाते जाएंगे तो जो आपका answer मिलेगा गाइस बो बता देता हूं आपका Option A, J, E, P, A, T, देखे कैसे, W का कितना होता है 23, J का होता है 10, तो कितना गटा –13 इसी परकार R है, R का होता है, E का होता है 5, तो कितना गटा –13 गटा तो इसमें भी –13 में –13 गटेगा तो आपका answer हो जाएगा option है चलिए एकला question करते है, question है 4 हो 5, उससे पहले निज्जेस पढ़ लेते हैं, देखे, प्रसन संग्या 4 से 5, निम्न प्रसनों में दिये गए विकल्पों में से, कौन सा विकल्पों, नीचे दिये गए सब्दों का 60 क्रम दरसाता है, तो का है 4 है, इसका जो answer होगा वो हो जाए फिर तिसरा, तिसरा मतलब फिर उसके में तना आएगा, फिर पांचबा मतलब फिर तना जब आएगा तो उसमें फूल आएंगे, और लास्ट में क्या होगी, पूरी फसल तैयार हो जाएगी, ओके, तो यह हो जाएगा, अगला है पांचबा, इसका जो answer होगा, option C, पहले प मेड़क को सांप खा जाएगा, फिर दूसरा मतलब सांप को कौन खा जाएगा, गरून, मतलब बाज भी कह सकते हैं, चली अगला question करते है, question आपका कहता है, निमलिकित में से कौन सा चितर, अंग्रेजी अध्यापकों, लोग प्रिये अंग्रेजी अध्यापकों, अब प्र लोग प्रिये अध्यापक होंगे, वो इसके अंदर ही आएंगे, क्योंकि अंग्रेजी अध्यापक के अंदर ही लोग प्रिये अध्यापक आएंगे, और अप्रिये अध्यापकों के बीच, मतलब कुछ जो अध्यापक होंगे, वो अंग्रेजी अध्यापक मेंसे भी होंगे मतलब आपको पसंद नहीं होंगे तो इस परकार से आपका चित्र बनेंगा फिगर बनेगा मतलब इसका अंसर हो जाएगा option b चलिए अगला कोशन करते हैं कि आपका अगला कोशन बनता है आपको यहां पर missing number find out करना है तो guys सबसे पहले एक कॉलम को लेके चलेंगे फिर दूसरे फिर तीसरे को पहले को देखते हैं कि तीन चार और चार का multiply करते हैं तो कितना हैगा 48 इसी परकार दूसरे कॉलम में देखते हैं चार पांच और तीन का multiply करेंगे चार बंजे 20, 23, 60 देखे 60 मिल गया इसी परकार तीसरे कॉलम में यही करेंगे पांच का तीन में multiply कोशन मार की जगा एक्स मार लेंगे और किसके बराबर हो जाएगा 105 के तो 15 इसकल टू 105 यह काट देंगे तो 15 सते 105 तो option C is the right answer चली अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है आपका यहाँ पर missing number find out करना है देखे 5 से 7 बनने में कितना add होगा प्लस का 2 पर 7 से 11 बनने में कितना add होगा प्लस का 14 तो इन दोनों के बीच कितना एक अंतर है दो का तो आगे भी तो 2 का अंतर होगा तो यहाँ पर प्लस 6 हो जाएगा तो 11 में 6 add करेंगे तो आपका क्या हो पहली अगला देखते हैं तो गैस देखें अगला question कहता है किस उत्तर आकरती में प्रस्णा करती नहींत है मतलब ये वाला जो चित्र है इन चार option मेंसे आगर आप किस में नहींत है मतलब किस में है तो इसका answer हो जाएगा आपका कि Option D कैसे होगा मैं बता देता हूँ देखिए आपको ये उत्तरा करती जो है प्रसना करती ये देखिए ऐसे ऐसे ये ऐसे ऐसे और ऐसे ऐसे देखिए मिल गया पूरा तो ये वाला आपका option D is right answer चलिए अगला question करते है मैंने गिने चुने question लिए जो की जिस टाइप के question आपके exam में आते हैं तो ये question बैतालिस करता है ये question जो आपका स्लॉक का है मतलब निया निगमन या कह सकते है statement and conclusion या कथन या निसकरस वाले तो कथन देखिए क्या है सभी paper लड़किया है तो all paper all लड़कियां मतलब L माननेंगे और सभी धातुएं क्या है sorry कुछ लड़कियां धातुएं तो कुछ लड़कियों का हिस्सा क्या जाएगा धातुएं मतलब धा को हम लोग दाही लिख देंगे धातुएं आगे कहता है सभी धातुएं गलास है धातुएं या कह सकते हैं आल धातुएं आ रहा है गलास जी तोchnेए आगे निस्कर्ण कहता है कुछ गलास लड़कियां है तो गआश देखिए लड़कियों का कुछ हिस्सा यह पौर्शन है गलास में जा रहा है तो पहला सा ही हो जाएगा फिर कहता है कुछ ग्लास धातुएं हैं कुछ ग्लास तो ग्लास का कुछ इस्टा यह वाला है यहाँ पर आपका कहा जा रहा है धातुएं में जा रहा है कि नहीं नहीं देखे ग्लास सभी धातुएं तो आपकी क्या है ग्लास है तो कुछ की यहां बात हो रहे कि कुछ ग्लास धातुएं हैं तो गाइस देखिए आपकी धातुएं हो सकती है तो आपका दूसरा भी सही हो जाएगा मतलब पहला और दूसरा दोनो गतन सही है अगला क्या कहता है, कुछ पत्थर चट्टाने हैं, तो color change करते हैं, तो पत्थर ये हो जाएगा P, मतलब इसका कुछ हिस्सा कहा जाएगा चट्टानों में, चट्टानों को C माल लेंगे, कुछ चट्टाने हीरे हैं, तो चट्टानों का कुछ हिस्सा कहा जाएगा, H में हीरे आगे कहता है कुछ हीरे रतन हैं तो हीरों का कुछ हिस्षा आर में चला जाएगा रतन में आगे कहता है कुछ रतन पत्थर हैं तो गाइस देखें पत्थर और रतन में कोई भी संबन नहीं है तो यह गलत हो जाएगा सभी हीरे पत्थर हैं तो सभी हीरे, पत्थर हैं इसमें भी कोई समंद नहीं तो ये भी गलत तो दोनों कतन आपके गलत हो जाएंगे अगला देखते हैं Last question है आज का Question क्या कहता है सभी दिन राते हैं तो सभी दिन, Day, क्या है? Night और सभी सामे क्या है? राते, तो सभी सामे देखिए दुबारा बनाते हैं, सभी दिन क्या है राते, तो दिन को हम लोग D मल लेंगे, सभी दिन क्या है राते, और सभी सामे क्या है राते, तो सारा साम जो क्या जाएगा यहाँ पर रातों के अंदर, और सभी राते क्या है सुबह, तो सभी साते क्या हो जाएगे सुबह, आगे कहता है कि सभी दिन सुबह हैं तो सारे दिन क्या हैं सुबह सही हो जाएगा गाइस क्योंकि सबसे बड़ा जो हिस्सा है वो सुबह का है और सुबह के अंदर ही दिन आ रहा है तो पहला सही आगे कहता है कुछ सुबह हैं सामे हैं तो साम देखें किस में आ रहा है पूरा का पूरा र में आ रहा है मतलब साम में रातें प्रप्र एंग तो यह भी आपका सही हो जाएगा क्योंकि सबसे बड़ा अपका साम का यह है तो दोनों निसकर से सही हो जाएंगे I hope आपको समझ में आपको तो गाइज आज किस वीडियो में इतना है थैंक्यू धन्ने बाद आपका दिन सोब आये